So guys welcome back to micro classes. हमारी मेरठ यूनिवर्सिटी और सहारनपुर यूनिवर्सिटी की B.Ed 1st year की क्लासेज चल रही हैं। आज का हमारा सब्जेक्ट है growing up as a learner. इस सब्जेक्ट की यह इलेवेंथ क्लास है। आज का हमारा टॉपिक है अधिगम, लर्निंग जिसे हम बोलते हैं, सीखना। अब ये अधिगम होता क्या है, क्या इसकी विशेषताएं होती हैं, कौन-कौन से कारक इसे प्रभावित करते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है अगर B.Ed एग्जाम की बात करें हम, और ईजी होता है। इजी क्वेश्चन है ये, ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, ज़्यादा आपको पढ़ना नहीं होता, बस एक बार हल्का सा पढ़ लीजिए, अपने शब्दों में आप बातों को लिख सकते हैं पेपर में। तो ईजी है लेकिन इंपॉर्टेंट है ये। अगर अपने मेन टॉपिक की बात करें वो होता है अधिगम। अधिगम बोलते हैं इसे, अधिगम। इसका मतलब होता है सीखना। अधिगम को हम सीखने के लिए प्रयोग करते हैं। जैसे कोई बच्चा सीख रहा है, इस बात को हम ऐसे भी कहते हैं कि इस बच्चे का अधिगम चल रहा है या यह बच्चा अधिगम प्रक्रिया में है। अधिगम का मतलब होता है सीधा सीधा सा सीखना। ऐसी कोई भी प्रक्रिया जिसमें कोई बच्चा कुछ सीख रहा होता है उसे हम अधिगम की प्रक्रिया बोलते हैं। वही बात है, अधिगम का मतलब हो जाता है सीखना, लर्निंग। आसान सा ही पॉइंट है। अब आपको सीखने के बारे में ही हल्का सा इंट्रोडक्शन लिखना होगा। पेपर में आपके लॉन्ग क्वेश्चन आता है, शॉर्ट में भी आ जाता है कि अधिगम क्या होता है, विस्तृत रूप से उसकी विवेचना कीजिए। तो आपको अधिगम के बारे में इंट्रोडक्शन लिखना होगा, उसमें आपको अधिगम के बारे में ही कुछ बातें लिखनी होंगी, एक पेज या आधा पेज आपको अपने पेपर में लिखना होगा। तो सीखने से संबंधित आप अपने विचार यहाँ पर लिख सकते हैं, कुछ भी जो आपकी मर्जी हो। अधिगम शब्द सीखना शब्द के पर्यायवाची के रूप में प्रयोग किया जाता है। अतः अधिगम एक मानसिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति वस्तुओं व क्रियाओं का ज्ञान ग्रहण करता है। सीखना मनुष्य की जन्मजात प्रकृति है। जन्म के कुछ समय बाद बालक जिनके भी संपर्क में आता है उनका ही अनुसरण करने वह लगता है, जिससे वह सीखना शुरू कर देता है। थोड़ा बड़ा होने के बाद वह दूसरों से क्या, क्यों, कैसे वाले सवाल करने लगता है तथा आसपास की चीजों व क्रियाओं का ज्ञान पता करना लगता है। थोड़े समय बाद वह विद्यालय जाता है, जहां बहुत से विषयों का उसे शिक्षकों के द्वारा ज्ञान प्रदान किया जाता है। इससे उसके सीखने की प्रक्रिया, अधिगम की प्रक्रिया आगे बढ़ती है, जिससे बालक का विकास उचित दिशा में चलता है। अधिगम प्रक्रिया के द्वारा ही बालक विभिन्न तथ्यों का ज्ञान ग्रहण करता है, नई नई क्रियाएं सीखता है तथा आवश्यकता पड़ने पर उनका प्रयोग करता है। ये अधिगम के बारे में हमने कुछ लिख दिया कि अधिगम क्या होता है, सीखना होता है। बालक किसी वस्तु या किसी क्रिया का ज्ञान ग्रहण कर रहा है, उसे ही हम सीखना बोल देते हैं। पहले बालक जब पैदा होता है, छोटा होता है, तो वह दूसरों का अनुकरण करता है। जैसे बड़े क्रियाएं कर रहे हैं वैसे ही वह छोटा बच्चा क्रियाएं करेगा और उन क्रियाओं को करते करते वह बच्चा सीखेगा। थोड़ा बड़ा होने के बाद जब वह बालक बोलने लगता है, बोलने से मतलब होता है लगभग दो से छः वर्ष की आयु में जब बालक होता है तो वह सब चीज़ों के बारे में ज्ञान ग्रहण करना चाहता है, सबसे क्वेश्चन पूछता है, क्या, क्यों, कैसे वाले सवाल पूछता है अपने बड़ों से, और वह ज्ञान ग्रहण करना चाहता है। जब और थोड़ा बड़ा हो जाता है, छः प्लस हो जाता है वो, छः साल से बड़ा, तब बालक विद्यालय में जाने लगता है, शिक्षकों से सवाल जवाब करता है, शिक्षक उसे ज्ञान देते हैं, इससे भी उसका अधिगम चलता है। इस प्रकार बच्चा सीखता रहता है और बच्चे की अधिगम प्रक्रिया इस तरह से आगे बढ़ती है। सामान्य भाषा में अधिगम का अर्थ इसी रूप में लिया जाता है। मतलब सामान्य भाषा में हम कुछ सीखने को ही अधिगम बोल देते हैं। कोई बच्चा कोई क्रिया सीख रहा है या कोई ज्ञान ग्रहण कर रहा है, कुछ सीख रहा है, उसे हम अधिगम बोलते हैं सामान्य भाषा में, अपनी दैनिक जीवन की जो भाषा है उसमें। परंतु मनोविज्ञान में अधिगम का अर्थ दो रूपों के संयुक्त स्वरूप में लिया जाता है। मतलब दो क्रियाओं के सम्मिलितीकरण में लिया जाता है मनोविज्ञान में अधिगम का अर्थ होता है। पहला रूप तो होता है प्रक्रिया, दूसरा रूप होता है परिणाम। मतलब ऐसी प्रक्रिया जिसमें बच्चा कोई ज्ञान ग्रहण करता है और उसका प्रक्रिया का कोई परिणाम निकलता है जिससे बच्चे के व्यवहार में परिवर्तन होता है, तब इन दोनों का सम्मिलित रूप ही अधिगम कहलाता है मनोविज्ञान की भाषा में। आम भाषा में तो हम कुछ सीखने को अधिगम बोल देते हैं, लेकिन मनोविज्ञान की भाषा में सीखना क्या होता है? वह प्रक्रिया जिसमें कोई बालक कुछ सीखता है और उस प्रक्रिया के जो परिणाम निकलते हैं उन दोनों का सम्मिलित रूप ही अधिगम कहलाता है मनोविज्ञान की भाषा में। प्रक्रिया से आशय मानव का नया ज्ञान, नए कौशल या नए तथ्यों का ज्ञान ग्रहण करने से होता है। वहीं परिणाम का आशय प्रक्रिया के प्रभाव से मानव के व्यवहार में होने वाले परिवर्तन से होता है। तब इन दोनों का मानव के व्यवहार में परिवर्तन होना और ज्ञान ग्रहण करना, ये जो पूरी प्रक्रिया है इसे हम मनोविज्ञान में अधिगम मानते हैं। मनोवैज्ञानिकों के अनुसार सीखने का जब तक कोई आशय नहीं होता जब तक उससे व्यवहार में कोई परिवर्तन नहीं हो। मनोवैज्ञानिक क्या मानते हैं? बालक पहले तो कोई क्रिया करेगा, कुछ ज्ञान ग्रहण करेगा, उसके बाद उस ज्ञान से उस बालक के व्यवहार में परिवर्तन आएगा। यह सीखने की प्रक्रिया होती है। ज्ञान ग्रहण करना प्लस व्यवहार में परिवर्तन आना, इन दोनों को मिलाकर ही हम सीखने की प्रक्रिया बोलते हैं। अगर ऐसा कोई ज्ञान बालक ग्रहण कर रहा है जिससे बालक के व्यवहार में कोई परिवर्तन नहीं आ रहा, तब उसे सीखना नहीं मानते मनोविज्ञान में हम। मनोविज्ञान क्या होता है? ज्ञान ग्रहण करना प्लस उस ज्ञान के द्वारा हमारे व्यवहार में कुछ परिवर्तन होना। जैसे किसी बच्चे ने कोई ज्ञान ग्रहण किया कि वह उसे हमेशा सच बोलना चाहिए और उसके बाद उसने हमेशा सच बोलना शुरू कर दिया, उसके व्यवहार में परिवर्तन आ गया ना, तो वह सीखना होता है। सच बोलना सीखा उसने तो ये तो प्रक्रिया हो गई। उसके बाद उसने अपने व्यवहार में परिवर्तन किया और हमेशा सच बोलना शुरू कर दिया, तो इन दोनों का सम्मिलित रूप सीखना कहलाता है मनोविज्ञान की भाषा में। अतः अधिगम वह मानसिक क्रिया है जिसके, जिसमें बालक अपने अनुभव का निर्माण करता है, उनसे लाभ उठाता है, अपने व्यवहार में वांछित परिवर्तन करता है तथा अपने विकास व परिपक्वता की ओर आगे बढ़ता है। ये अधिगम के बारे में हमने हल्का सा इंट्रोडक्शन दे दिया। इसे आप रट नहीं सकते, इसे एक बार पढ़ सकते हैं और अपने शब्दों में वहां पर लिख सकते हैं। आसान तरीके से मैंने आपको बता दिया है।
अगर सीखने की प्रक्रिया की बात करें हम, तो सीखने की प्रक्रिया तीन पदों में पूर्ण होती है। पहला तो होता है उत्तेजना, दूसरा प्रक्रिया होता है, तीसरा होता है परिणाम। जैसे ये बालक यहाँ पर खड़ा हुआ है, इसके सामने ये कैंडल रखी हुई है, तो बालक के मन में उत्तेजना आती है पहले, अरे ये क्या है, इसे मुझे जानना चाहिए, ये है क्या, कैसे जल रही है, कैसे लाइट दे रही है। तो सबसे पहले उत्तेजना पैदा होती है हमारे मन में कुछ सीखने की। उसके बाद हम कोई प्रक्रिया करते हैं। ये बालक इस कैंडल के साथ खेलने की कोशिश करेगा, इसे छुएगा, हाथ हाथ से पकड़ेगा, टच करेगा, तो ये प्रक्रिया होगी। उसके बाद परिणाम आते हैं। परिणाम मतलब ये बालक कुछ सीख जाता है। बालक का हाथ आग पर लग जाएगा, ये जो लो चल रही है ऊपर बालक का हाथ जल जाएगा, तो इससे बालक सीख जाएगा। तो सीखने की प्रक्रिया तीन पदों में होती है। सबसे पहले तो उत्तेजना हमारे मन में आती है कि वह क्या चीज़ है, हम उसे जानते हैं, क्या है, कैसे है, उत्तेजना हमारे मन में आएगी। उत्तेजना के प्रभाव में हम कोई प्रक्रिया करेंगे, कैंडल को पकड़ेंगे या कुछ काम करने की कोशिश करेंगे उस उत्तेजना के प्रभाव में। उसके बाद हमारे सामने परिणाम आएंगे, जो काम हमने किया है उसके हमारे सामने कुछ परिणाम आएंगे, व्यायाम पे काम करना आया है नहीं आया, या उस काम को करने में हमने क्या सीखा है। तो जो सीखने की प्रक्रिया होती है वो इन तीन पदों में पूर्ण होती है। अब परिभाषा की बात कर लेते हैं। सीखने की आप दो परिभाषा दे सकते हैं, दो परिभाषा, क्योंकि इंपॉर्टेंट होता है ये और लॉन्ग में भी आता है। बाकी वेरी शॉर्ट क्वेश्चन जो आपके पेपर में आते हैं दो नंबर के, हाँ दो नंबर के आते हैं फर्स्ट ईयर में वेरी शॉर्ट क्वेश्चन, दो नंबर के वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में आ जाता है कि सीखने की परिभाषा दे दीजिए आप। सबसे पहले स्किनर की परिभाषा, सीखना वह प्रगति प्रक्रिया है। स्किनर ने क्या कहा है, सीखना वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य प्रगतिशील व्यवहार को स्वीकार करता है। वही बात है, सीखने के द्वारा मनुष्य अपने व्यवहार में परिवर्तन करता है, कोई नया व्यवहार स्वीकार करता है। प्रेसी ने क्या कहा है, सीखना उस अनुभव को कहते हैं जिसके द्वारा व्यवहार में परिवर्तन या समायोजन होता है और व्यवहार को नई दिशाएं प्राप्त होती है। मनोविज्ञान की भाषा में हम सीखने को व्यवहार में परिवर्तन ही बोलते हैं। अब बात कर लेते हैं सीखने की विशेषताएं, ये भी इंपॉर्टेंट है, आसान ही है। अब देखो आप कैसे सीखते हैं, सीखने की विशेषताएं आप अपने शब्दों में कुछ भी लिख सकते हैं। पहला होता है सीखना या अधिगम विकास की प्रक्रिया है। जब हम सीखते हैं कोई नई चीज़, उससे हमारा विकास होता है। जनरल सेंस की बात है, ये रटने वाली तो कोई नहीं है। हम नए नए ज्ञान सीखते हैं, हमारा नया नया विकास, अच्छा अच्छा विकास होता जाता है। तो सीखना क्या है, एक विकास की प्रक्रिया है। यह एक मानसिक प्रक्रिया है। हम बुद्धि के द्वारा ही तो सीखते हैं, तो सीखना क्या हुई, बौद्धिक प्रक्रिया हुई या फिर मानसिक प्रक्रिया हुई। अधिगम अनुभव का संगठन है। हम अपने जीवन में अनुभव करते रहते हैं, उन अनुभव को इकट्ठा करना ही अधिगम कहलाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, अधिगम सार्वभौमिक होता है। आप कहीं पर भी चले जाओ, आप वहीं पर कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। पूरी दुनिया में अधिगम चल रहा है।
उद्दे-, अधिगम उद्देश्यपूर्ण होता है, मतलब सीखने का हमारे अपना कुछ उद्देश्य होता है, बिना किसी उद्देश्य के हम कुछ भी नहीं सीखते हैं। अधिगम परिवर्तनशील होता है, मतलब हमारा जो सीखना होता है वो बदलता रहता है, हमेशा एक ही तरीके से एक ही चीज़ हम नहीं सीखते। अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। अधिगम हमारा जीवन पर्यंत चलता है, हम जब से पैदा होते हैं जब तक हम मरते हैं तब तक हम कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं। मरने से ठीक पहले भी हम कुछ ना कुछ सीख सकते हैं। व्यवहार में होने वाला परिवर्तन ही अधिगम कहलाता है। ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये तो आपको पता ही होना चाहिए, मनोविज्ञान यही मानता है। अधिगम वातावरण की उपज है, हमारे वातावरण में जो जो चीज़ें व्याप्त हैं उनसे हम अंतःक्रिया करते हैं, हम सीखते हैं, तो हमारे वातावरण की उपज है अधिगम। अधिगम का प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन नहीं किया जा सकता। किसी बच्चे के पास कितना ज्ञान है, उसका अधिगम कैसा चल रहा है, उसका हम प्रत्यक्ष रूप से अवलोकन नहीं कर सकते। बच्चे की क्रियाओं वगैरह को देखना पड़ेगा, उसके टेस्ट वगैरह लेना पड़ेगा, तब हमें पता चलेगा कि अधिगम उस बच्चे का कैसा हो रहा है। तो ये अधिगम की विशेषताएं हैं। ये जनरली शॉर्ट में आता है, शॉर्ट में ही आ जाती हैं, लॉन्ग में बहुत कम आती है, शॉर्ट में आती है। तो ये पॉइंट बनाकर ही आप लिख सकते हैं, हल्का हल्का से इसे बढ़ा सकते हैं अपने शब्दों में। थोड़ा सा अधिगम की बातें भी यहाँ पर लिख सकते हैं जो आपने पहले इंट्रोडक्शन में लिखी है। अब अपने लॉन्ग क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट में तो बहुत ज़्यादा बार पूछा जाता है कि अधिगम को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं। अगर आपसे पेपर में पूछा जाए कि अधिगम को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, तब तो आप ये पॉइंट लिख देना, ये बारह हेडिंग है, बारह की बारह हेडिंग आप लिख देना। पेपर में ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि अधिगम को प्रभावित करने वाले शिक्षक से संबंधित कारक बता दीजिए, या अधिगम को प्रभावित करने वाले शिक्षार्थी से संबंधित, छात्र से संबंधित कारक बता दीजिए। तो जिस प्रकार के पूछे जाएं उस प्रकार के लिख देना। अगर कोई नहीं पूछा जा रहा, सिर्फ यही आपसे कहा जा रहा है कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों को बता दीजिए, तब तो आपकी मर्जी है, बारह हेडिंग है, कोई भी लगभग दस हेडिंग आप अपने पेपर में लिख देना। अब एक एक करके इन हेडिंग्स की हम व्याख्या करते हैं, इनको समझने की कोशिश करते हैं ये क्या है। सबसे पहले हम छात्र से संबंधित कारक है कि छात्र के ऐसे ऐसे कारक कौन से होते हैं जो उसके अधिगम को प्रभावित कर देते हैं। सबसे पहला होता है हमारा वंशानुक्रम। वंशानुक्रम मतलब हमारे पास जो गुण हमारे मम्मी पापा से मिले हैं। जैसे मम्मी पापा का हमारा सीखना था, हमारे माता पिता जिस प्रकार सीखते थे, कार्य करके सीखते थे या फिर दूसरे बताते थे तभी उस बात को सीख जाते थे, जिस प्रकार का अधिगम हमारे मम्मी पापा का माता पिता का था वैसा ही अधिगम हमारा होगा, क्योंकि हमें हमारे गुण अपने माता पिता से ही मिले हैं। तो हमारी सीखने की प्रक्रिया वंशानुक्रम से जो गुण हमें प्राप्त हुए हैं उनसे भी प्रभावित होती है। अधिगम पर वंशानुक्रम का प्रभाव पड़ता है। बालक को माता पिता से प्राप्त होने वाले गुणों को वंशानुक्रम के रूप में वर्णित किया जाता है। बालक को आधे गुण उसकी माता से और आधे गुण उसके पिता से प्राप्त होते हैं। जिस प्रकार के गुण माता पिता में होंगे वही गुण बच्चे में आएंगे। इस प्रकार बालकों में निहित अनेक गुण व क्षमताएं उनकी वंशानुक्रम की ही then होती हैं। जिस प्रकार की माता पिता की सीखने की प्रक्रिया होती है वैसी ही प्रक्रिया बालक में भी देखने को मिलती है। इस प्रकार वंशानुक्रम अधिगम को प्रभावित कर देता है। दूसरा होता है हमारा वातावरण, ये इंपॉर्टेंट होता है।
कि हमारा वातावरण अधिगम को किस प्रकार प्रभावित करता है। देखो, हमारे वातावरण में काफ़ी सारी चीज़ें व्याप्त होती हैं। एक तो होता है हमारा घर, घर होता है, समाज होता है, समाज होता है, एक हमारा होता है विद्यालय, ये हमारे वातावरण में तो आते हैं, विद्यालय होता है, एक हमारा होता है कक्षा, एक हमारा होता है शिक्षक, शिक्षक भी हमारे वातावरण में ही होता है। तो ये चीज़ें हमारे वातावरण में होती हैं। आपसे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में भी पूछा जा सकता है कि अधिगम को प्रभावित करने वाला एक कारक होता है वातावरण, समझाइए। तो वातावरण के बारे में वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में या फिर शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तब अगर शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे कोई पूछ लेना कि अधिगम को प्रभावित करने वाले वातावरण की व्याख्या कीजिए, तो आप लिख सकते हैं बालक का घर होता है, घर पर शांति नहीं होती, मम्मी पापा बालक का सहयोग नहीं करते या फिर झगड़ा करते रहते हैं, तो बालक को वो सीखने वाला माहौल नहीं मिल पाता, तो बालक का अधिगम वहां पर प्रभावित हो जाता है। वही बात समाज पर भी लागू होती है। समाज की क्या सोच है, क्या स्थिति है सीखने के प्रति। कोई समाज सीखने को एक आध्यात्मिक प्रक्रिया मानता है कि बालक को ये चीज़ें सीखनी चाहिए जो आध्यात्मिक है, कोई भौतिक मानता है, तो उससे बालक की सीखने की प्रक्रिया पर प्रभाव पड़ जाता है और समाज में बालक को किस प्रकार का माहौल मिलता है सीखने का, उससे प्रभाव पड़ जाता है। वही बात विद्यालय पर लागू होती है। विद्यालय में बालक को किस प्रकार का माहौल मिल रहा है, भेदभाव हो रहा है या नहीं हो रहा, बालक का सहयोग किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा। वही बात कक्षा में भी हो जाती है, कक्षा में बालक को किस प्रकार का माहौल मिल रहा है। वही बात शिक्षक पर लागू हो जाती है, शिक्षक भेदभाव कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो ये चीजें आप लिख देना, शॉर्ट क्वेश्चन आपका बन जाएगा। वही बात मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। अधिगम और वातावरण दोनों का निकट संबंध होता है। बालक का परिवार, समुदाय, कक्षा तथा विद्यालय सभी अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। यदि विद्यालय, कक्षा तथा परिवार का वातावरण शांत, स्नेहपूर्ण व रुचिपूर्ण होता है या रुचिकर होता है तो बालक शीघ्र सीख लेता है। इसके विपरीत यदि परिवार या कक्षा, विद्यालय, समाज का वातावरण अच्छा नहीं होता या दूषित होता है तो बालक को विद्यालय में या फिर बालक को विद्यालय में खेलने कूदने की समुचित व्यवस्था नहीं होती, शिक्षा नहीं दी जाती, तो बालक के सीखने में बाधा उत्पन्न होती है। तो इस प्रकार वातावरण इंपॉर्टेंट होता है, इसको हल्का सा पढ़ लेना और ये बातें वहां पर लिख देना अगर पेपर में स्पेशल वातावरण ही आ जाए तो। नेक्स्ट है हमारा शारीरिक स्वास्थ्य। अब देखो हमारी फिजिकल हेल्थ कैसी है वह भी हमारे सीखने को प्रभावित करती है। अगर मैं बीमार रहता हूँ, डॉक्टर के पास ज़्यादातर जाता हूँ, तो स्कूल में जो ज्ञान दिया जा रहा है उस पर मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा, क्योंकि मेरा मेन फोकस अपने शरीर को स्वस्थ रखने में होगा। तो शारीरिक स्वास्थ्य भी अधिगम को प्रभावित करता है। यहाँ पर आप ये भी लिख सकते हैं हैंडीकैप जो होते हैं, डिसेबल्ड होते हैं पर्सन जो होते हैं, कि कोई देख नहीं सकता, कोई सुन नहीं सकता, तो वो भी तो शारीरिक स्वास्थ्य में आता है ना, देखना सुनना। किसी की हड्डियां वगैरह कमजोर होती हैं तो वो भी बच्चों के अधिगम को प्रभावित कर सकता है।
किसी भी कार्य को सीखने में विद्यार्थी का शारीरिक स्वास्थ्य बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। यदि बालक शारीरिक रूप से स्वस्थ होगा तो वह अधिगम में अधिक रुचि लेगा। इसके विपरीत अगर बालक को कोई शारीरिक कष्ट होगा तो उसका पूरा ध्यान उसी कष्ट पर लगा रहता है और वह अधिगम पर पूरा ध्यान नहीं लगा पाता। इस प्रकार बालक का जो शारीरिक रूप से स्वस्थ होना या बालक का शारीरिक स्वास्थ्य भी बालक के अधिगम को प्रभावित करता है। ठीक इसी प्रकार होता है हमारा मानसिक स्वास्थ्य है। अब मानसिक रूप से हम कितने स्वस्थ हैं वह भी हमारे अधिगम को प्रभावित करता है। अगर हमें कोई टेंशन है, हम परेशानी में है, तो हम कोई नई चीज़ इतनी आसानी से और इतनी जल्दी से नहीं सीख पाएंगे। तो मानसिक रूप से हम कितना स्वस्थ हैं, कितने अच्छे हैं, खुशहाल हैं, वह भी हमारे सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। किसी भी कार्य को सीखने के लिए शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य भी अति आवश्यक होता है। बालक अगर मानसिक रूप से स्वस्थ है तो वह किसी कार्य को जल्दी सीख लेता है। अगर मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है तो वह सीखने में अधिक समय लेता है या फिर उसे सीख ही नहीं पाता है। इस प्रकार मानसिक स्वास्थ्य बालक के सीखने को प्रभावित करता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं बालक की बुद्धि की, इंटेलिजेंस की। अब बालक कितना बुद्धिमान है उसका सीधा सीधा सा प्रभाव बालक के सीखने पर पड़ता है। अगर बालक के पास तेज बुद्धि है, उच्च बुद्धि वाला है, बालक के आईक्यू लेवल की अगर हम बात करें तब बालक का आईक्यू ही 140 प्लस है तो बालक हर चीज़ को जल्दी सीख लेगा। अगर बालक का आईक्यू 70 है तो बालक हर चीज़ को बहुत देर से सीखेगा। तो बालक की बुद्धि कितनी है उसका सीधा सीधा सा प्रभाव बालक के सीखने की प्रक्रिया पर पड़ता है। सभी विद्यार्थी या बालक भिन्न भिन्न बुद्धि वाले होते हैं, कोई सामान्य, कोई प्रतिभाशाली, कोई मंद बुद्धि है। विद्यार्थी को कोई कार्य सिखाने से पहले उसकी बुद्धि का स्तर जान लेना चाहिए, उसके उपरांत ही बालक की बुद्धि के अनुसार ही उसके सीखने की व्यवस्था करनी चाहिए। जब विद्यार्थी को उसकी बुद्धि की क्षमता के अनुसार कोई कार्य सिखाया जाता है तो वह उसे सीखने में आसानी होती है, वह बालक उसे आसानी से सीख लेता है तथा अधिक समय तक धारण किए होता है। अतः बालक के सीखने में उसकी बुद्धि का अहम योगदान होता है। तीव्र बुद्धि वाला बालक जल्दी सीखेगा, मंद बुद्धि वाला बालक देरी से सीखेगा उसी बात को। ये जो बातें मैं लिख रहा हूँ ये भी मैं इसमें ऐड कर दूंगा जब आपको pdf प्रोवाइड कराऊंगा, थोड़ा सा एडिट कर दूंगा मैं इस पैराग्राफ को। नेक्स्ट होता है हमारा रुचि, इंटरेस्ट। बालक उन चीज़ों को जल्दी सीखता है जिसमें उसका इंटरेस्ट होता है और जिस चीज़ में बालक का इंटरेस्ट नहीं है उस चीज़ को बालक देरी से सीखता है। अतः बालक की रुचि भी हमारे सीखने को प्रभावित कर देती है। अगर व्यक्तिगत विभिन्नताओं की बात करें तो प्रत्येक बालक की रुचियां, उद्देश्य, स्तर अलग-अलग होते हैं। प्रत्येक बालक की रुचि अलग-अलग कार्यों में होते हैं। अगर बालक को उसकी रुचि के अनुरूप किसी कार्य को सीखने के लिए दिया जाता है तो वह जल्दी सीख जाता है, इसमें उसे आनंद की अनुभूति होती है। इसके विपरीत रुचिहीन कार्य या फिर ऐसा कोई कार्य जिसमें बालक की रुचि नहीं है, उस कार्य को बालक को करने के लिए दिया जाता है तो बालक उस कार्य को देरी में सीखता है, काफ़ी देरी करता है उस कार्य को सीखने में बालक।
नेक्स्ट है हमारी अभिप्रेरणा, मोटिवेशन। अब बालक को किसी कार्य को सीखने के लिए कैसी अभिप्रेरणा दी गई है उसका भी बालक पर प्रभाव पड़ता है। अगर बालक मोटिवेटेड है उस कार्य को सीखने के लिए तो बालक जल्दी सीख जाएगा, अगर बालक मोटिवेटेड नहीं है तो उस कार्य को बालक देरी से सीखेगा। सीखने की प्रक्रिया में अभिप्रेरणा का बहुत ही अधिक महत्व होता है। अगर कोई बालक सीखने के लिए प्रेरित है तो वह उस कार्य को जल्दी सीख लेता है। अतः प्रत्येक बालक को सीखने की प्रक्रिया से पहले या सीखने के दौरान प्रेरकों का प्रयोग करना चाहिए हमें और बालकों को प्रेरित करना चाहिए, जिससे बालक को सीखने के लिए प्रेरित किया जा सकता है। अभिप्रेरणा की अनुपस्थिति में बालक या तो कार्य करता ही नहीं है या फिर अपने लक्ष्य तक नहीं पहुंच पाता है। मतलब क्या होता है, बालक के सीखने में अभिप्रेरणा का अहम योगदान होता है। इस वजह से अगर हम बालकों को कुछ चीज़ सिखा रहे हैं तो सीखने की प्रक्रिया से पहले व सीखने के दौरान हमें प्रेरणा देती रहनी चाहिए, बालकों को प्रेरकों का प्रयोग करते रहना चाहिए। इससे बालक अभिप्रेरित होंगे और उनकी रुचि बढ़ जाती है सीखने में। सीखने का समय, सीखने का समय सीधे सीधे हमारे सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करता है। हमारा साइकोलॉजी कहती है कि लगभग 30 मिनट तक ही बालक अपना ध्यान किसी एक चीज़ पर केंद्रित कर कर रख सकते हैं। इस वजह से ही हम 40 मिनट का अपना एक लेक्चर लेते हैं, कोई पीरियड लेते हैं। अगर आप स्कूलों की बात करें, 40 मिनट में भी जो 10 मिनट होती हैं हमारी, वे टीचर की क्लास में आने जाने के लिए, उससे थोड़ा बातचीत करने के लिए, पहला जो बच्चे ने सीखा हुआ है उन्हें क्वेश्चन पूछने के लिए, बच्चे के साथ सहानुभूति अप, अपना एक मेल जोल सा बनाने के लिए होती है 10 मिनट। तो 30 मिनट बच्चे को नॉर्मल पढ़ाई के लिए होती है, जो बेसिक पढ़ाई के लिए 30 मिनट तय की जाती है। 10 मिनट एक्स्ट्रा कार्यों के लिए होती है। तो वही होता है सीखने का समय। आप लगातार सीखते ही नहीं रह सकते। 2 से 3 घंटा आप बैठकर पढ़ रहे हैं तो ऐसा नहीं हो सकता कि आप 7 से 8 घंटे एक बार में बैठकर पढ़ रहे हो। बीच में आपको गैप चाहिए। कितने टाइम के लिए आप सीख रहे हैं, बीच में कितना गैप ले रहे हैं, उसका आपकी सीखने की प्रक्रिया पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। अधिगम प्रक्रिया इस बात पर निर्भर करती है कि वह कितने समय के लिए चल रही है। यदि बालक को कोई क्रिया अधिक देर तक सिखाई जाती है तो वह थकान महसूस करने लगता है। इस स्थिति में बालक क्रिया को नहीं करता या फिर उस बालक को क्रिया को सीखने के प्रति उदासीनता आ जाती है। अतः बालक को कोई भी क्रिया सिखाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि बालक को लगातार ज़्यादा समय तक उस कार्य को न कराया जाए और सीखने पर ज़्यादा बल नहीं दिया जाए। बीच में थोड़ा थोड़ा सा अंतराल हमें करना चाहिए। ये बालक से संबंधित कारक थे, छात्र से संबंधित कारक। अब शिक्षक से संबंधित कारकों की बात कर लेते हैं। शिक्षक के कौन से ऐसे कारक होते हैं जो बालक के सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित कर देते हैं? सबसे पहला कारक होता है हमारा शिक्षक का व्यक्तित्व। अब देखो शिक्षक की पर्सनैलिटी कैसी है, उसका बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। वो किस प्रकार के कपड़े पहनता है, वो मोटिवेटेड रहता है, हताश निरा, निराश रहता है, उसकी स्थिति कैसी होती है, बीमार है रहता है, शारीरिक रूप से स्वस्थ है, मानसिक रूप से स्वस्थ है या नहीं है, अच्छी अच्छी बातें करता है या फिर हताश निराश वाली बातें करता है। तो शिक्षक की पर्सनैलिटी कैसी है उसका बच्चों पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है, बच्चों के सीखने पर भी बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है।
शिक्षक का व्यक्तित्व ही सफल शिक्षण का आधार होता है। इस दृष्टि से शिक्षक का व्यक्तित्व प्रभावशाली व आकर्षक होना चाहिए। उसे अपने कार्यों के द्वारा छात्रों पर अनूठी छाप छोड़नी चाहिए। छात्र शिक्षक के व्यक्तित्व से बहुत सी बातें सीखते हैं। इस दृष्टि से शिक्षक को आत्मविश्वासी, दृढ़ इच्छा शक्ति वाला, अच्छी रुचियों वाला होना चाहिए। इससे छात्रों पर भी अच्छा प्रभाव पड़ सकेगा। शिक्षक का ज्ञान। अब शिक्षक को अपने विषय का कितना ज्ञान है उसका सीधा सीधा सा प्रभाव बच्चों के अधिगम पर पड़ता है। देखो, ये शिक्षक के जो संबंधित कारक होते हैं ये इंपॉर्टेंट कारक हैं। पेपर में आपसे सीधा सीधा सा पूछा जाता है कि छात्रों के अधिगम को प्रभावित करने वाले शिक्षक संबंधी कारकों की व्याख्या कीजिए। शॉर्ट में आता है, शॉर्ट क्वेश्चन आता है ये, तो इसको अच्छे से पढ़ लेना। दूसरी हमारी हेडिंग होती है शिक्षक का विषय से संबंधित ज्ञान। अब शिक्षक को अपने सब्जेक्ट का कितना ज्ञान है उसका प्रभाव भी बच्चे के अधिगम की प्रक्रिया पर सीधा सीधा सा पड़ता है। शिक्षक को उसके विषय से संबंधित कितना ज्ञान है यह छात्रों को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। यदि शिक्षक को इसके विषय का पूरा ज्ञान नहीं है तब वह छात्रों को सभी तथ्यों का ज्ञान सही सही नहीं करा सकता। इसके विपरीत यदि शिक्षक को उसके विषय का पूरा ज्ञान है तब वह आत्मविश्वास के साथ छात्रों को नवीन ज्ञान प्रदान करेगा तथा छात्रों की सभी समस्याओं का भी समाधान करेगा। नेक्स्ट बात हो जाती है हमारे शिक्षण के कौशल, क्योंकि शिक्षक को ज्ञान होना अलग बात है और शिक्षक को उस ज्ञान को छात्रों को प्रदान करने की कला होना वो अलग बात है। शिक्षण के कौशल से मतलब हो जाता है शिक्षक के पास में स्किल कैसी है कि वह अपना ज्ञान अपने बच्चों को प्रदान कर देता है। तो टीचर के पास टीचिंग स्किल्स किस प्रकार की हैं, किस प्रकार उसके पढ़ाने का तरीका है, उसका भी प्रभाव बच्चों के अधिगम पर बहुत अधिक पड़ता है। शिक्षक को उसके विषय का पूर्ण ज्ञान रखना तथा उस ज्ञान को प्रदान करने में निपुण होना, दोनों बातें अलग-अलग होती हैं। कई बार ऐसे शिक्षक भी हमें देखने को मिल जाते हैं जिन्हें ज्ञान तो बहुत होता है उनके विषय का, परंतु उनमें उस ज्ञान को छात्रों को प्रदान करने की जो कला होती है उस कला का अभाव होता है। अतः शिक्षक के शिक्षण कौशल भी छात्रों के अधिगम प्रक्रिया को प्रभावित करते हैं। शिक्षक व्यक्तिगत विभिन्नताओं का किस प्रकार ध्यान रखता है अपनी कक्षा में, आधुनिक मनोविज्ञान का कितना ज्ञान रखता है शिक्षक, किस प्रकार की शिक्षण विधियों का प्रयोग करता है, टीचिंग एड शिक्षण सहायक सामग्री का किस प्रकार प्रयोग करता है, बाल केंद्रित शिक्षा की किस प्रकार व्यवस्था करता है आदि की छात्रों के अधिगम प्रक्रिया में अहम भूमिका होती है और उसका प्रभाव पड़ता है बच्चों के सीखने पर। नेक्स्ट हेडिंग हो जाती है हमारी शिक्षक का व्यवहार। अब शिक्षक का व्यवहार किस प्रकार का है, व्यवहार शिक्षक बच्चों के साथ किस प्रकार करता है, सहानुभूति वाला रखता है या डराने वाला रखता है, डांट कर रखता है, अपने बच्चों के साथ प्यार से बात करता है, तो शिक्षक का व्यवहार भी बच्चों की सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करता है।
शिक्षक का व्यवहार भी छात्रों के सीखने को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है। वह किस प्रकार छात्रों के साथ अंतःक्रिया करता है, इंटरेक्शन करता है, किस प्रकार बातचीत करता है, कक्षा में किस प्रकार का अनुशासन रखता है, इस बात का छात्रों पर बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। यदि शिक्षक का व्यवहार सहानुभूतिपूर्ण, सहयोगपूर्ण, समानता और संयम बरतने वाला है, शिक्षक के व्यवहार में ये सब गुण है, तब वह छात्रों के अधिगम के लिए अच्छा वातावरण बना सकता है जिसमें छात्र सहज रूप से आसानी से सीख लेते हैं। इसके विपरीत यदि शिक्षक कठोर है, डांटता है छात्रों को, पिटाई लगाता है, डांट कर रखता है, आवाज़ तेजी से गुस्से में बोलता है, तो छात्र उसकी कक्षा से पलायन करने लगते हैं। ये आज का हमारा टॉपिक था अधिगम। ये यहाँ पर हमारा टॉपिक खत्म हो जाता है अधिगम। इसकी एक बात बता देना चाहता हूँ मैं आपको। एक बार मेरे टीचर ने, जो हमारे क्लास थे, क्लास चल रही थी, उसमें मेरे एक टीचर था, टीचर ट्रेनर था, उसने पूछ लिया था कि अधिगम को क्या बोलते हैं, अधिगम को हिंदी में ही क्या बोलते हैं हम। तो लगभग 50% बच्चे नहीं बता पाए थे, जबकि वे सेकंड ईयर में थे, सेकंड ईयर में भी नहीं बता पाए थे उस टाइम पर। तो अधिगम सब रट लेते हैं, अधिगम अधिगम क्या होता है, अधिगम को आसान भाषा में बच्चे नहीं बता पाते। इस वजह से जो आपके वाइवा वाला टीचर आता है, वाइवा वाला एग्जामिनर जो आता है, वो पूछ लेता है अधिगम का क्या अर्थ होता है, आसान भाषा में हम अधिगम को क्या बोलते हैं, आसान भाषा में हम अधिगम को सीखना बोलते हैं। तो ये जो शब्द है ना सीखना, ये याद रखना, कोई पूछे अधिगम क्या होता है, सीधा सा बोल दो सीखना होता है, आपका काम चल जाएगा। I hope अधिगम क्या होता है, उसको प्रभावित करने वाले कारक, विशेषताएं, परिभाषा वगैरह सब कुछ आप समझ पाए होंगे। लॉन्ग क्वेश्चन होता है, इंपॉर्टेंट होता है B.Ed के लिए। वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आप इसे अपने B.Ed ग्रुप में दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। B.Ed की सभी सब्जेक्ट की इसी तरह से डेली रेगुलर क्लासेज लेने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye, take care.